Hello guys, welcome to CodeChamp. चलो हमारा नेक्स्ट पैटर्न चैलेंज स्टार्ट करते हैं, जिसमें हमें राइट एरो पैटर्न ड्रॉ करना है। इसमें बहुत सिंपल सा लॉजिक हम यूज़ करने वाले हैं, जिससे आपको पैटर्न इजीली मिल जाएगा। तो चलो लॉजिक को देखते हैं। सबसे पहले तो ये सेवन बाई फोर का एक बॉक्स होगा, तो इसलिए हम क्या करेंगे, फॉर फॉर सिंपली क्या करो, C equal to, sorry row रहता है first, row equal to one, row less than equal to seven, row plus plus, okay. ये सेवन बाई फोर का है तो कॉलम्स के लिए C one, C less than equal to four, C plus plus, okay. अब हमें ये जो स्टार्स प्रिंट करने हैं, ये कैसे प्रिंट करने हैं, ये कंडीशंस फाइंड आउट करनी है, ओके। तो चलो देखते हैं कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले तो आर वन सी वन देखो यहाँ, फिर R two C two, R three C three, okay. तो ये वाले जो है, तो क्या होगा इसके लिए condition, if column is equal to equal to row number, okay. ये हो गई फर्स्ट कंडीशन। सेकंड, अब ये तीन स्टार हो चुके हैं। नेक्स्ट जो है कि रो नंबर फोर के लिए, तो when R is equal to equal to four star print होने चाहिए, ओके। इसके बाद तीसरा कंडीशन आता है ये वाला, ओके। तो ये है सी थ्री, ओके, ये है C three, R five, R six, C two और आर सेवन, सी वन, ओके। इनकी अगर एडिशन आप करते हो तो ये, ये एडिशन आती है एट, ओके। तो नेक्स्ट कंडीशन होगा कि कॉलम और रो के एडिशन करने पे अगर एट आता है तो वो कंडीशन, राइट। तो ये तीनों कंडीशंस के लिए आपको क्या प्रिंट करना है, स्टार प्रिंट करना है, और यहाँ पे आएगा स्टार, और इसके एल्स में अगर इनमें से कोई भी कंडीशन नहीं तो क्या करो, स्पेस चाहिए आपको, स्पेस यहाँ प्रिंट होना चाहिए वरना ये ऐसे अलाइन नहीं होंगे, तो इसलिए यहाँ पे स्पेस प्रिंट करो, ओके। अब स्पेस एक बार प्रिंट हो जाता है आपका, तो ये फॉर लूप, अ, कंप्लीट होगा। और ईच रो के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, न्यू लाइन पे आना पड़ेगा, तो इसलिए यहाँ कर लो प्रिंटफ न्यू लाइन, ओके।
तो यहाँ हमने अपना ये वाला पैटर्न कंप्लीट कर लिया है। अगले पैटर्न चैलेंज के वीडियो का नोटिफिकेशन आने के लिए जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको मेरा सोल्यूशन अगर पसंद आता है तो इसे लाइक भी कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचने के लिए इस चैलेंज में उनको इन्वॉल्व करने के लिए आप शेयर करना मत भूलना। So thank you guys for watching this video. Enjoy coding, keep coding.